नमस्कार मित्रों, आइए आज हम लोग मटके में compost बनाएँगे। क्योंकि पौधा लगाएँगे तो हमें compost की आवश्यकता होती है। तो हमें किसी चीज़ के लिए बाज़ार न जाना पड़े या जाना भी पड़े तो बहुत कम इन्वेस्ट करना पड़े। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस जो किचन वेस्ट निकल रहा है, इस समय ठंडी का दिन है तो किचन वेस्ट आपके घर में भी बहुत ज़्यादा निकलता होगा, मटर के छिलके, गोभी के पत्ते हैं और प्याज है, लहसुन है, सबके छिलके जो हैं बहुत निकलते होंगे। तो आप लोग भी अगर इस तरह से किचन वेस्ट से compost बनाएँगे तो आपको भी जो फ़सल लगाएँगे, कोई भी पौधा लगाएँगे तो आपको compost बाहर नहीं लाना पड़ेगा। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि इस मटके में सारे किचन वेस्ट को डाल करके compost बनाना सीखेंगे। इसके लिए इसके लिए देखिए, ये एक मटका ले लीजिए। दो मटके हैं मेरे पास। सेंटर में एक होल बना लीजिए। इसके बाद एक इस तरह का ठिकरी रख दीजिए होल पर। होल पर एक ठिकरी रखने के बाद क्या करें कि इसमें हम लोग सूखे पत्ते नहीं मिलाएँगे और ना ही एग सेल्स अंडे के छिलके मिलाएँगे, क्योंकि सूखे पत्ते भी डिकम्पोज देर से होते हैं और एग सेल्स जो होता है वो हार्ड होता है, वो भी डिकम्पोज देर से ही होता है। और हमें किचन वेस्ट जल्द से जल्द चाहिए तो हमें सिर्फ़ किचन वेस्ट मतलब सिर्फ़ सब्जियों के छिलके और फलों के छिलके ही इसमें हम लोग डालेंगे। देखिए नीचे क्या करेंगे, एक लेयर मिट्टी का लगा लेंगे। एक लेयर मिट्टी का लगाने के बाद इसके बाद ये सारे जो किचन वेस्ट हैं इन्हें दबा दबा कर ऐसे ऐसे इन्हें भरते जाएँगे। अब मैं दोनों मटकों को भरने के बाद आपसे मिलती हूँ। दोनों मटके भर लिए हैं मैंने किचन वेस्ट से। अब इसमें क्या करेंगे कि ये देखिए, खट्टी छाछ या दही ले लीजिए थोड़ा सा और ये गुड़, ख़राब गुड़ हो उसको ले लीजिए। अब ये दोनों इस, इसमें एक में मिला लीजिए, इस तरह से मिला लीजिए। इससे क्या होगा कि ये जो हमारा compost है, जो किचन वेस्ट compost बनाएँगे तो ये थोड़ा फास्ट हो जाएगा। अब इसको घूमने के बाद थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा दोनों में ऐसे डाल दें। इसके बाद इसे मिट्टी से अच्छी तरह से ढक दीजिए।
ऐसे मिट्टी से ढक दीजिए। दोनों मटकों को मैं मिट्टी से भरने के बाद क्या करूँगी कि छत पर जहाँ आपकी छाया रहती हो, धूप नहीं आता हो, वहाँ पर इनको रखेंगे। नीचे क्या करेंगे, ऐसा एक डिब्बा ले लेंगे, उसको रख देंगे, क्योंकि इसमें जो लिक्विड में जैसे जैसे ये सड़े गलेगा तो इसमें से लिक्विड मैन्योर निकलता रहेगा। तो इस हमारे डिब्बे में इकट्ठा होगा, जिसे अगर हम चाहें तो किसी डिब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं, या नहीं तो अपने पौधे लगाए हैं सब्जियों का तो उसमें पानी में डाइल्यूट करके उसको डाल देंगे। ऐसे देखिए, ऐसे कर ली। फिर इसी के ऊपर इसको भी रख दें। दोनों मटकों को रखने के बाद ऊपर से इसे ढक दीजिए, किसी प्लेट से या किसी गत्ते से इस तरह से ढक दीजिए। खुला मत छोड़िएगा, नहीं तो इसमें कीड़े पैदा हो जाएंगे। ऐसे करने के बाद अब इसे एक महीने तक आप एकदम उसी तरह छोड़ दीजिए, कुछ मत करिएगा।